जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आज की इस महत्वपूर्ण क्लास में, जिसमें हम चर्चा करने जा रहे हैं Project 75 के बारे में। जैसा कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं एक सबमरीन। जी हाँ, ये Project 75 सबमरीन से ही रिलेटेड है और एक ऐसा प्रोजेक्ट जो कि भारतीय नेवी को सशक्त बनाता है इंडो पैसिफिक एरिया को काउंटर करने के लिए, चाहे वो चाइना से हो चाहे वो Pakistan से हो। एक ऐसा प्रोजेक्ट जो कि चाइना और Pakistan को काउंटर करने के लिए सक्षम है। जी हाँ, उसी प्रोजेक्ट के बारे में हम बात करने जा रहे हैं जिसका नाम है Project 75। तो जानते हैं आखिरकार क्या है ये Project 75। साथियों, जब हम Project 75 के बारे में बात करते हैं तो आपको पता होगा कि भारत के तीनों तरफ समुद्र है, जिसलिए जो नीचे वाला पोर्शन होता है साउथ वाला, गुजरात से लेके इधर पश्चिम बंगाल तक का, इसको हम पेनिनसुलर इंडिया के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि एक तरफ अरब का सागर, दूसरी तरफ बंगाल की खाड़ी और नीचे श्रीलंका की तरफ हिंद महासागर। तो जब भारत जो है तीन तरह से जब घिरा हुआ है ओशियन से, तो भारत की नेवी का भी स्ट्रांग होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है इस, क्योंकि तीनों बाउंड्रीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए कहीं ना कहीं भारतीय नेवी का स्ट्रांग होना ज़रूरी होता है। और उसी स्ट्रांग के, के चक्कर में भारतीय सरकार ने लगातार कोशिश की है कि भारतीय नेवी किस तरह से सशक्त हो सके, किस तरह से मजबूत हो सके। इसके लिए एक अहम कदम उठाया है भारत सरकार ने और उसका नाम था Project 75। जी हाँ, तो Project 75 के बारे में जब हम बात कर रहे हैं तो Project 75 जो होता है एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसके तहत भारत सरकार जो है मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड को ऑर्डर दे के साथ ही फ्रेंच सरकार के साथ और साथ ही साथ स्पेनिश स्टेट ओन्ड कंपनी जिसका नाम है नवांतिया और फ्रेंच की एक कंपनी है DCNS और भारत की एक कंपनी है मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड, जिसका मुख्यतः काम है सबमरीन्स बनाने का। तो ये जो है भारत की नेवी को सबमरीन्स बनाकर दे रहे हैं और जो कि सबमरीन्स जो दे रहे हैं वो छः तरीके सिक्स सबमरीन्स का कॉन्ट्रैक्ट जो है वो साइन हुआ है इनके साथ। Project 75 के बारे में जब हम बात करते हैं तो ये इंडिजीनियस कंस्ट्रक्शन है सिक्स सबमरीन्स की। सबमरीन्स को ऐसा समझिए पनडुब्बी, पनडुब्बी का छः पनडुब्बियों का कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है भारतीय सरकार का और इसको कौन बना रहा है? मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड, स्पेनिश की एक कंपनी जिसका नाम है नवांतिया और फ्रेंच की डिफेंस मेजर कंपनी जिसका नाम है D C S, D C N S. ये तीन लोग जो मिलके हैं ये छः तरीके की सिक्स सबमरीन्स को बनाया जा रहा है और ये सबमरीन्स जो हैं वो डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स हैं और साथ ही साथ अटैकर सबमरीन्स भी इनको हम बोल सकते हैं। अटैकर सबमरीन हम इनको जनरली इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इनके पास एक ऐसी कैपेबिलिटी है जिसके तहत ये अटैक करने की क्षमता रखते हैं, टॉर्पीडोज को लॉन्च करने की क्षमता रखते हैं और साथ ही साथ ये डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स हैं। जनरली अभी तक क्या थी भारत के पास जो थी, भारत के पास जो सबमरीन्स थी वो जनरली कहीं ना कहीं डीजल सबमरीन्स थी, लेकिन ये एक नया वेरिएंट निकल के आया है और ये नया वेरिएंट जो है वो आपका कौन सा है, ये आपका डीजल इलेक्ट्रिक, मतलब डीजल से भी वो चलेगी सबमरीन और इसके साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी से भी वो सबमरीन्स चल रही होगी। स्कॉर्पियन क्लास की सबमरीन्स हैं। स्कॉर्पियन क्लास को आगे हमने समझाने की कोशिश करेंगे, आगे हमने स्लाइड्स ऐड की हुई हैं कि आखिरकार क्या होते हैं स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स। तो आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा।
साथियों देखिए Mazagon dockyard limited Indian navy के कुछ ऑफिसर्स हैं। मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड के तहत अभी रिसेंटली आईएनएस जो वागीर है वो कमीशन हुई है इंडियन नेवी की अंदर, तो उसी की एक पिक्चर लेके आए हुए हैं आपके साथ। चलिए आगे थोड़ा सा और बढ़ते हैं। साथ ही जैसा कि मैंने बताया था कि भारत जो है तीन तरीके से समुद्र से घिर के काम काम करता है, तो ऐसे में ये मज-, देखना काफ़ी ज़्यादा जिम्मेदारी वाली बात हो जाती है कि भारत जो है चाइना और Pakistan को किस तरह से काउंटर करेगा। तो इसलिए भारत ने छः सबमरीन्स को बनाया हुआ है, जिसमें से दो सबमरीन्स को हिंद महासागर में तैनात कर सकता है, दो सबमरीन्स जो है वो अपनी अरब महासागर में तैनात कर सकता है, दो सबमरीन्स जो है वो अपनी इस साइड आपके हिंद महासागर में तैनात कर सकता है, जिससे कि चाइना और Pakistan को काउंटर करने के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे होंगे। साथियों, अभी तक आपने जब भी देखा होगा कि भारत के ऊपर इतने लोग शासक जो हैं राज करके चले गए, चाहे वो अंग्रेज हों, चाहे वो पोर्टुगीज़ हों, चाहे वो डच हों, चाहे वो इंग्लिश हों, चाहे वो ब्रिटिशर्स हों, तो ये कहीं ना कहीं इस वजह से राज करके चले गए क्योंकि उनकी नेवी स्ट्रांग थी और हमारी नेवी जो थी उस समय स्ट्रांग नहीं थी। हालांकि इसके लिए आपके छत्रपति शिवाजी जी ने काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण कदम निभाया था और उन्होंने भारतीय नेवी को सशक्त बनाने की काफ़ी ज़्यादा कोशिश की थी, इसलिए हम उनको फादर ऑफ इंडियन नेवी के नाम से भी जानते हैं। तो इंडियन नेवी का स्ट्रांग होना कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जब हम एक ग्लोबल पावर के रूप में उभर कर आ रहे हैं तो अपनी बाउंड्रीज़ को सुरक्षित करने के लिए एक ऐसा प्रोजेक्ट जो कि सन 1999 के तहत भारतीय सरकार के द्वारा साइन किया जाता है। साथियों, हम जानने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार इसके तहत कौन-कौन सी सबमरीन्स को बनाया जा रहा है। ज़रा थोड़ी सी बात करिए। देखो, मैंने आपको पहले ही बता रखा है, इस प्रोजेक्ट के तहत आपकी छः सबमरीन्स जो कि स्कॉर्पियन क्लास की हैं, अटैक सबमरीन्स हैं, उनको बनाया जा रहा है, जिनमें पहली सबमरीन का नाम है आईएनएस Kalvari, जो कि साल 2015 के अंदर मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड के द्वारा बना के दे दी जाती है और 2017 में इसको कमीशन कर दिया जाता है इंडियन नेवी के अंदर। दूसरी सबमरीन्स के बारे में जब हम बात करें जिसका नाम है आईएनएस खंडेरी, जो कि साल 2019 के अंदर इसको कमीशन कर दिया जाता है इंडियन नेवी के अंदर। और तीसरी आईएनएस करंज, जो कि 2020 के अंदर सबमरीन को कमीशन कर दिया जाता है। और आईएनएस बेला, जो कि फोर्थ सबमरीन है और इसको 2021 के अंदर कमीशन कर दिया जाता है इंडियन नेवी के अंदर। और वहीं आईएनएस वागीर के बारे में जब हम बात कर रहे हैं, जो कि रिसेंटली इंडियन नेवी के अंदर कमीशन हुई है, जो कि अभी पाँच छः दिन पहले जो है कमीशन हुई है इंडियन नेवी के अंदर आईएनएस वागीर, जो कि 2022 के अंदर इंडियन नेवी के अंदर कमीशन हो चुकी है। और आईएनएस वागसीर अगली साल तक इंडियन नेवी के अंदर कमीशन हो जाएगी। तो ये सिक्स तरीके की सबमरीन्स जो है आईएनएस Kalvari, खंडेरी, करंज, बेला, वागीर और वागसीर, ये सबमरीन्स जो हैं भारत को इनमें से पांच सबमरीन्स जो हैं वो मिल चुकी हैं, भारतीय नेवी इनका इस्तेमाल करने लगी है। जबकि छठवीं जो सबमरीन है इसका नाम है आईएनएस वागसीर, वो भारत को भी मिलना बाकी है और वो उम्मीद करते हैं 2023 के लास्ट तक भारत की भारतीय नेवी में वो भी शामिल हो जाएगी। साथियों, ये Project 75 की कितनी सबमरीन्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है, तो इसको याद करने के लिए एक शॉर्ट ट्रिक आप ऐसे बना सकते हो कि के थ्री बी थ्री, यानी कि Kalvari, Khanderi, Karanj, K three and V three that means Vela, Vagir and Vagsheer. उम्मीद करते हैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक भी मिल गई होगी के थ्री बी थ्री के नाम से, कलावरी, खंडेरी, करंज, बेला, बागीर और बागसीर। याद रखिएगा इन सबमरीन्स को, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न में एग्जाम्स में ये पूछ लिया जाता है ये प्रश्न। तो आगे थोड़ा सा और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार Scorpene class submarines के बारे में क्या क्या होती हैं आखिरकार। देखिए, Scorpene class submarines एक तरीके की एडवांस्ड सबमरीन्स होती हैं जिनके पास काफ़ी सारे फीचर्स होते हैं, जैसे कि स्टेल्थ फीचर्स होता है। स्टेल्थ फीचर का मतलब होता है एक तो ये इजीली रडार के अंदर कैप्टेबल नहीं हो सकती, रडार के अंदर ये सोनार के अंदर जो है ये जनरली ट्रेस नहीं हो सकती हैं। इनके साथ साथ एडवांस्ड अकाउस्टिक साइलेंसिंग टेक्निक्स है। साइलेंसिंग टेक्निक्स के आप इस तरह से समझिए कि जब भी कोई सबमरीन पानी के अंदर जा रही होती है तो जनरली वो कई सारी आवाज़ करती हुई जाती है, जिससे कि आसपास में जो कोई शिप्स वगैरह होते हैं मूवमेंट काफ़ी ज़्यादा हो जाता है वाटर के अंदर। तो जनरली जो इस तरीके की सबमरीन्स बनाई जा रही हैं, Scorpene class submarines जो बनाई जा रही हैं, उनके पास ऐसी एबिलिटी है जिससे कि वो साइलेंसिंग टेक्निक्स है, यानी कि बिल्कुल शोर शराबा ना करते हुए आराम से पानी के अंदर जा सकती हैं और पानी के अंदर से निकल भी सकती हैं। साथ ही साथ प्रिसीजन के साथ अटैक करने की इनकी काफ़ी ज़्यादा पावर भी है, यानी कि जहाँ ये निशाना लगाएंगी वहीं निशाना लगेगा जाके उस मिसाइल का। और साथ ही साथ ये काफ़ी ज़्यादा लो रेडिएट नॉइज़ लेवल्स है इनका, मतलब ये साउंड कम करती हैं जिससे कि किसी भी पास वाली सबमरीन को पता नहीं चलेगा और ये आसानी से अपने पास वाली खड़ी सबमरीन को, दुश्मन की सबमरीन्स को टारगेट बना के आसानी से आ सकती हैं। साथ ही इसके बारे में थोड़ा सा और जानने की कोशिश करते हैं। यहाँ से इनके टॉर्पेडोज लॉन्च किए जा सकते हैं इन सबमरीन से। इसके साथ साथ इंटेलिजेंस गैदरिंग के लिए इन सबमरीन्स का इस्तेमाल किया जा सकता है, लाइक एज स्पाई सबमरीन्स के तौर पे इनका इस्तेमाल किया जा सकता है। एरिया को सर्विलांस करने के लिए, चौकीदारी करने के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है। एंटी सर्फेस वॉरफेयर के तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। एंटी सबमरीन वॉरफेयर के तौर पर भी इनका इस्तेमाल किया जा सकता है। साथ ही साथ एंटी शिप मिसाइल्स भी ये एक तरीके से कार्य कर सकती हैं। इनके साथ सिक्स टॉर्पीडो लॉन्चिंग ट्यूब्स हैं। टॉर्पीडो का मतलब वही होता है जिस तरह से इन आर्मी के द्वारा रॉकेट लॉन्चर इस्तेमाल किए जाते हैं, उसी तरीके से सबमरीन्स के अंदर टॉर्पीडो तरीके की मिसाइल्स होती हैं जो कि पानी के अंदर ही चलने की क्षमता रखती हैं। तो ये सिक्स टॉर्पीडो लॉन्चिंग ट्यूब्स हैं इनके पास और साथ ही साथ अठारह तरीके के हैवी वेपन्स को ये चला सकती हैं। थोड़ा सा और जानते हैं, ये बिल्कुल ही सरफेस के भी ऊपर अटैक कर सकती हैं, अंडर वाटर भी अटैक कर सकती हैं एनिमी के ऊपर। इनकी जो स्पीड है मैक्सिमम टू मैक्सिमम 20 नॉट की स्पीड बताई जा रही है और पानी के अंदर इनकी जो एबिलिटी है रहने की, मतलब एक बार अगर वो पानी के अंदर चली जाती है कोई भी सबमरीन, तो इनके पास 21 दिन तक वो पानी के अंदर लगातार रह सकती है बिना किसी पानी से बाहर निकले हुए। तो यानी कि 21 दिन तक की कैपेबिलिटी है सबमरीन्स की, इन तरीके की सबमरीन्स की, जो कि 21 दिन तक पानी के अंदर रह सकती हैं। और साथ ही साथ इनकी जो डाइविंग डेप्थ है कि पानी के अंदर जाने की जो इनकी डेप्थ है, तो पानी के अंदर जो जाने की डेप्थ है वो कम से कम साढ़े तीन सौ मीटर तक की इनकी डेप्थ है। ओशन सी सरफेस से लेके साढ़े तीन सौ मीटर से ज़्यादा की इनकी डेप्थ लेवल है, यानी कि साढ़े तीन सौ मीटर नीचे तक ही जा सकती हैं, उससे ज़्यादा नीचे जा सकती हैं। देखिए, जब भी कहीं सबमरीन्स जब नीचे जा रही होती है, कोई भी इंसान जो होता है पानी के अंदर जा रहा होता है, तो क्या होता है, प्रेशर जो होता है काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में लगता है। इसलिए हमारे स्क्यूबा डाइवर्स जो होते हैं वो साथ में ऑक्सीजन सिलेंडर्स को लेकर चल रहे होते हैं। तो ये एक कॉन्सेप्ट लग रहा होता है सबमरीन्स के साथ। तो जब सबमरीन जो होती है पानी के नीचे जा रही होती है, तो जनरली इनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर लग जाता है, और उस प्रेशर को काउंटर करने के लिए ये इसीलिए थोड़ी सी कम अमाउंट में जाती हैं। दैट मीन साढ़े तीन सौ मीटर की हाँ, हाइट तक ही ये नीचे जाती हैं। और साथ ही साथ 21 दिन तक ही जा रह सकती हैं पानी के अंदर। तो 21 दिन तक इनके पास फूड की Security रहेगी, 21 दिनों की इनके पास वेपन्स वगैरह ये सारी 21 दिनों की Security लेके चलते हैं जब भी ये पानी के अंदर जा रहे होते हैं। स्कॉर्पियन क्लास जो सबमरीन्स हैं, जैसा कि हमने आप, आपको पहले ही बता रखा है कि ये तीन लोगों के द्वारा बनाई जा रही है। एक तो मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड, ठीक है, दूसरा आपका डी सी एन एस जो कि फ्रेंच कंपनी है, तीसरा आपकी स्पेनिश बिल्डिंग कंपनी जिसका नाम है नवांतिया। तो ये तीन देशों की टेक्नोलॉजी के साथ ही मिलकर बन रही हैं इस तरह की सबमरीन। थोड़ा सा और जानने की कोशिश करते हैं इनकी एक। अच्छा, अब हमें भारत को इस इनकी ज़रूरत क्यों पड़ी? तो देखिए, कारगिल वॉर के समय पर भारतीय सरकार को ऐसा ज़रूरत महसूस हुई। देखिए, कारगिल वॉर के समय पर काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स इंडक्ट किए गए हैं, याद रखिएगा उनको। तो कारगिल वॉर के समय पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ऐसा ज़रूरत महसूस हुई कि भारत की अपनी खुद की सबमरीन्स होनी चाहिए, क्योंकि हमारे पास जो न्यूक्लियर सबमरीन थी जिसका नाम था आई एन एस चक्रा, वो हमने किससे ली थी? रसिया से ली थी। और जब रसिया से ली थी तो उसके जाने का समय आ गया था, लीज पे ली हुई थी हमने उस सबमरीन को। तो जब और अभी तक कोई इंडिया की न्यूक्लियर पावर सबमरीन अरिहंत के अलावा कोई और सबमरीन भी नहीं है इंडिया की जो कि न्यूक्लियर वॉरहेड कैपेबल हो। तो भारतीय सरकार ने 30 ईयर सबमरीन प्लान लॉन्च किया जाता है 1999 के अंदर, जिसके अंदर 24 सबमरीन्स को बनाने का प्लान किया जाता है, इंडिजीनियसली प्लान किया जाता है कि 2030 तक हम 30 सबमरीन्स, 30 ईयर सबमरीन प्लान जिसके तहत हम 24 सबमरीन्स को भारतीय नेवी को प्रोवाइड कर रहे होंगे। अब जो ये सबमरीन्स बनाई जानी थी उस प्रोजेक्ट का नाम था प्रोजेक्ट नंबर 75। तो ये हम आपको हिस्ट्री बता रहे हैं कि आखिरकार क्या है ये Project 75। तो उन सबमरीन्स को जो 24 प्रोजेक्ट की सबमरीन थी उस सबमरीन्स के प्रोजेक्ट को बनाने के लिए जो कोड नेम रखा गया उसका नाम था Project 75 और जो दूसरा प्रोजेक्ट था उसका नाम था 75 आई। 75 आई के बारे में हम आज नहीं जान रहे होंगे, हम सिर्फ और सिर्फ आज Project 75 के बारे में जानने होंगे, जिसमें से 24 सबमरीन्स में से 18 जो थी वो आपकी कन्वेंशनल सबमरीन्स थी और जो 6 सबमरीन्स थी वो आपकी न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स थी। इनको भी लगातार बनाया जा रहा है। और इंडिया का जो आर्सेनल था उस समय, जो कि अभी वर्क कर रहा है, 14 कन्वेंशनल सबमरीन्स थी, जिनमें से 7 वर्क कर रही थी और 7 जो थी वो आपकी डीकमीशन हो चुकी थी, ठीक है। और इन स्कॉर्पियन क्लास की जो सबमरीन्स थी वो उनमें से सिर्फ आधी ही थी। और इंडिया के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन है जिसका नाम है अरिहंत। और ये अरिघाट जो है वो बहुत जल्द ही भारत के अंदर शामिल होने जा रही है और जो कि एक न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन है। ये देखिए आप, अरिहंत की हम तस्वीर लेके आए हुए हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये सेशन समझ में आया हो। यदि आपको सेशन समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।